हेलो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम Dayanand Saraswati और Arya Samaj के बारे में बात करेंगे। Dayanand Saraswati एक इंडियन फिलोसोफर, सोशल लीडर और Arya Samaj के फाउंडर थे। इनका जन्म 1824 में गुजरात की एक ब्राह्मण फैमिली में हुआ। बचपन में इनका नाम मूल शंकर तिवारी था। इनके सिस्टर और अंकल की डेथ ने इन्हें ये सोचने पर मजबूर कर दिया कि आखिर जीवन और मृत्यु है क्या, और इसी की खोज में इन्होंने 21 साल की उम्र में अपना घर छोड़ दिया और एक एसेटिक की तरह पूरे देश में भ्रमण करते रहे। परम ज्ञान की तलाश में इनका ये भ्रमण 15 सालों तक चला और अंत में इन्हें इनके गुरु श्री विराजानंद दंडीशा मथुरा में मिले। ये विराजानंद दंडीशा के डिसाइपल बन गए और उनके आश्रम में रहने लगे। योग का प्रशिक्षण लिया और इसी के साथ साथ इन्होंने गुरुजी से वेदों का ज्ञान भी ग्रहण किया और इस तरह मूल शंकर तिवारी महर्षि Dayanand Saraswati बन गए। इनके गुरुदेव विराजानंद का मानना था कि हिंदुइज्म अपनी हिस्टोरिकल रूट से भटक गया है और समय के साथ कई सारे रिचुअल्स और प्रैक्टिसेस जो हिंदुइज्म का पार्ट बन गए हैं, उन्होंने हिंदुइज्म को इम्प्योर कर दिया है, यानी दूषित कर दिया है। Dayanand Saraswati ने अपने गुरुजी को प्रॉमिस किया कि वो अपना पूरा जीवन हिंदुइज्म के प्योरिफिकेशन और वेदों को उनकी सही जगह तक पहुंचाने में लगा देंगे। ऐसा कहते हुए उन्होंने गुरुजी से आज्ञा ली और अपने पथ पर आगे बढ़े। Dayanand Saraswati जानते थे कि सिर्फ वेदों पर बेस्ड होने के कारण ही पाश्चात्य काल में हिंदुइज्म एक ग्लोरियस रिलीजन हुआ करता था, बट समय के साथ उपनिषद, पुराण, अरण्यकास और वेदांत सूत्रों को भी वेदों का पार्ट मान लिया गया, या कहें कि उन्हें भी वही स्थान दिया गया जो कि वेदों का है। Dayanand Saraswati ने यह साफ कह दिया कि ये सब पुराण, उपनिषद एटसेट्रा वेदों का पार्ट नहीं है और हिंदुइज्म सिर्फ वेदों पर बेस्ड है। और इस तरह उन्होंने आर्य और सनातन धर्म के बीच एक लाइन ड्रॉ कर दी। उन्होंने कहा कि अगर आप सिर्फ वेदों में मानते हैं तो आप आर्य, अगर आप वेदों के साथ पुराण, उपनिषद एटसेट्रा को भी मानते हैं तो आप हुए सनातनी हिंदू। ऐसा कहते हुए उन्होंने नारा दिया, बैक टू वेदास। ये कॉल थी हिंदू रिलीजन में वैदिक प्योरिटी को वापस से रीइंस्टेट करने की। उन दिनों अंग्रेज़ हम पर वेस्टर्न कल्चर थोप रहे थे और हमें बता रहे थे कि वेस्टर्न कल्चर सुपीरियर है। इंडिया के लोगों और इंडियन कल्चर को बहुत ही हीन भावना से देखा जा रहा था। ऐसे में बैक टू वेदास की कॉल का कमाल का असर हुआ। इस स्लोगन ने भारत के लोगों के दिलों में प्राइड और सेल्फ कॉन्फिडेंस पैदा किया। इससे लोगों को ये एहसास हुआ कि हम भी एक महान सभ्यता के पार्ट हैं और इस तरह खासकर हिंदुओं में सेल्फ रिस्पेक्ट बढ़ी और अब वो कॉन्फिडेंस से कह सकते थे कि वेस्टर्न कल्चर की सुपीरियरिटी सिर्फ एक मिथ है। महर्षि Dayanand Saraswati एक ऐसा भारत देख रहे थे जो कि किसी का गुलाम नहीं है, जहाँ के लोग किसी क्लास और कास्ट में बटे नहीं हैं और सब के सब एक धर्म को मानते हैं जो है आर्य धर्म। उन्होंने अपनी ये सोच, अपने ये विचार अपनी बुक सत्यार्थ प्रकाश में लिखे थे। सत्यार्थ प्रकाश का मतलब है द ट्रुथ एक्सपोजिशन, और ये बुक 1875 में पब्लिश हुई थी। इस बुक में उन्होंने उस समय की सभी इंपॉर्टेंट रिचुअल्स, प्रैक्टिसेस और विचारधाराओं पर अपने व्यूज़ दिए।
उन्होंने आइडल वर्शिप, अनटचेबिलिटी, पॉलीगैमी और हिंदुओं में काफ़ी ज़्यादा प्रचलित श्राद्ध की व्यवस्था, जिससे हम अपने पूर्वजों को जो अब इस संसार में नहीं है उनको उनका प्रिय भोजन भेज सकते हैं, इस सब को बकवास बताया। इसी के साथ साथ कास्ट सिस्टम और पुराणों को भी मानने से मना कर दिया और कहा कि कास्ट सिस्टम के फेवर में तो मैं एक दो बात सुन भी सकता हूँ, बट ये चाइल्ड मैरिज क्या है, इसको तो बिल्कुल भी स्वीकार नहीं किया जा सकता। इन्होंने कहा कि शादी के लिए लड़कों की उम्र कम से कम 25 साल होनी चाहिए और लड़कियों की 16 साल। इसके अलावा विमेन को भी समाज में बराबरी का दर्जा दिया जाना चाहिए, इंटरकास्ट मैरिज और विडो रीमैरिज को बढ़ावा दिया जाए। और वेदों में मेंशन चतुर्वर्ण सिस्टम, जहां पर यह कहा गया है कि जाति जन्म से नहीं बल्कि इंसान के काम से तय होती है, इसको Dayanand Saraswati ने मान्य किया। और इन सब आधारों पर Dayanand Saraswati ने 1875 में Arya Samaj की स्थापना की। Arya Samaj का लिटरल मीनिंग है society of nobles. Next video में हम Arya Samaj को डिटेल में कवर करेंगे। इंडिया की हिस्ट्री और INDIAN POLITY को डिटेल में कवर करने के लिए Bookstawa की प्लेलिस्ट को फॉलो कीजिए, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। Thank you so much for watching and supporting Bookstawa.